हेलो एवरिवन वेल्कम बेक टो माई चैनल एक्सपर्ट प्रोग्रामर तो इस वीडियो में हम देखेंगे बूलियन तो जहें बूलियन के अंदर दो वैल्योप्स होती है एक होती है ट्रू और एक होती है फॉल्स ट्रू में यस और फॉल्स में नो तो चलें को एक्जेंपल से शुरू करते हैं कंसोल और नो दू और फॉल्स तो यह देखें यह डिफेंट कलर में आप है मतलब कि यह स्ट्रिंग नहीं है यह जो बूलियन के कर्याक्टर होते हैं स्पैशिल कर्याक्टर होते हैं तो जैसे यह देखें ट्रू और फॉल्स और अगर हम स्ट्रिंग बनाएं तो ये देखें जो बूलियन है वो ब्लू कलर में है ये गरीन कलर में मतलब ये स्ट्रिंग है और ये मारे स्पैशल कराक्टर है बूलियन के तेसे हम कमेंट कर देते हैं तो सबसे पहले अब हम इसके मैथड देख लेते हैं बूलियन के लैट एमेल एक वारीबल बना रहे हैं एमेल का और इसके अंदर हम स्ट्रिंग एड़ कर रहे हैं एसपर्ट प्रोग्रेमर एड़ रेट ओफ जीमेल डॉट कॉम और एक और हम जरी बनाते हैं अपना रिसल्ट का जिसमें रिसल्ट स्टॉर कर सकें तो इमेल डॉट इंक्लूज एड़ रेट ओफ और अब हम कंसोल डॉट लोग रिसल्ट तो जैसे यह देखे हमारा यह इमेल है तो अब हम रिसल्ट के अंदर कह रहे हैं यह जो इमेल का वैरिबल है उसके अंदर इंक्लूज अगर इंक्लूज एड़ रेट ओफ इंक्लूज हो तो हमें बताए तो उसने हमें रिसल्ट देरिया ट्रू मतलब के मारी इमेल के अंदर एड़ रेट ओफ है अगर इदर हम स्टॉर करने स्टार तो उसने हमें रिसल्ट देरिया फोल्स मतलब के इमेल के अंदर store नहीं है तो यह method होगा .include का तो इसी तरह हम array बनाते है नेम्स की और उसके अंदर हम तीनचा strings add काते थे हैं एक आते थे एक्सपर्ट एक प्रोग्रमर और एक टेस्ट तो उसी तरह पहले की तरह हमने variable बना हमें result का equal है names.includes इंक्लूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडूडू अतलब उसने मैं कहा दिया कि इस अरेहिक अंदर टेस्ट है अब वैसी हमको इस इस अरेह के अंदर टेस्ट टू नहीं है तो यह होगी है मारी बूलियन मतलब बूलियन के अंदर दो वैल्यूज होती है स्पेशल वैल्यूज टू और फॉर्स टू मेंज यस और फॉर्स में नौ अबर आपको समझने में कोई मसला वगहरा रहा है तो आप कमेंट काते में आपको उदर रिपलाइ दे दूगा चैनल सब्सक्राइब का देना और वीडियो लाइक का देना थेंक्यू